हेलो फ्रेंड, देखिए मैं आज मिल्क से बनने वाला पराठा बना रही हूँ, यह बच्चों का फेबरेट है आप चाहे तो बच्चे के टिपिन में भी दे सकते हैं, घर पे भी दे सकते हैं, यह बहुत करारी बनती है और टेस्टी भी सासात होती है, देखिए यह कितना करा परत परत में खुल भी जाता है, देखिए इसका यह बहुत देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, दूध और सुगर डाली हो, तो देर नहीं करते हैं, चलते हैं इससे बनाते हैं, इससे पहले वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए अगर एच्पी अच्छा लगे तो और चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाएं ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊ सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे तो देर नहीं करते हैं चलते हैं बनाते हैं यह कप मैदा है इसको गरम पानी से गुन गुने पानी से गुथ लेते हूं ज्यादा गरम नहीं होना चाहिए गुन गुना होना चाहिए इसका सॉफ्ट डो बना ले रही है मैदे के जब आटे का भी प्रियोग कर सकते हैं अटा लग गया है अब थोड़ा सा आथ में तेल ले लेंगे लेकर ऐसे इसको उपर मिला लेंगे कोछे से नहीं मिक्स करेंगे बस ऐसे करके इसको दस मिनट के लिए ढख देंगे एक प्लेट ले ली हूं इसके अंदर में ये दो चमत मिल्क पाउडर डालूंगी दो चमत मिल्क पाउडर और ये दो चमत चीनी है पीसा हुआ ये मैं घर में मिक्सी में पीस लेती हुँ चीनी को वही चीनी है दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स कर ली हुँ चलते हैं गैस की तरफ गैस पे तवा गरम होने के लिए रख दी हुँ तकाटे को अच्छे से मिला लेती हुँ गरम पानी से क्या होता है कि आटा बिलकुल सफ्ट हो जाता है इसको दो या तीन लोई इतना बनाना है आपको बना लेजिए इसको ऐसा फेला लेंगे और आटे की सहता से इसे पूरा गोलगोल बेल लेंगे से पूरे चकले का बेलेंगे इसे पूरे चकले का बेल नीहुँ और पतला होना चाहिए देखे, यह पतला है अब, इस पे घी लगा देंगे अब आप अच्छे से घी लगाएंगे कि अच्छे से लगा लिए अभी सो पर ये मिल्क पाउडर और जो चिनी है इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको हाँ से मिलाएंगे अच्छे से मिल गया इसको फोल्ड करेंगे इसको बिलकुल अच्छे से दबा दबा करके चिपका लेंगे इसे चकोर में बेल लेते हैं ये पतला नहीं रहेगा ये पराठा है तो ये मोटा ही रहेगा रेड़ी हो गया तावा गरम हो गया है इस पर डाल दे रहें उपराठे को इससे पलट ले रहे हैं इस पर घी लगाऊंगे पर दूसरे साइड भी से पलट लेंगे अच्छे से दोनों साइड घी लगा ली हूं इससे दबाकते फुला लेंगे तेकि कितना अच्छा ये फुल भी गया अपलेर में निकाल ले रहेंगे हैं कि बनकर के रेड़ी हो गया बाकी के पराठे से बना ले ती हैं रहे हो जरा जाए हुआ मैं कर दो और सक्टार है